नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. bpsc आयोग की तरफ से शिक्षक बहाली परीक्षा ली गई और अब इस परीक्षा के परिणाम भी जारी कर दिए गए हैं। जहां एक तरफ डीएलएड पास अभ्यर्थी लगातार शिक्षक बनने की राह देख रहे थे, bpsc आयोग की तरफ से उनकी परीक्षा ली गई और परीक्षा के परिणाम के बाद अभ्यर्थी काफी ज्यादा खुश भी हैं। तो वहीं दूसरी तरफ B.ed Pass अभ्यर्थियों का आक्रोश देखने को मिल रहा है, जहां एक तरफ लगातार B.ed Pass अभ्यर्थी सरकार की आलोचना कर रहे हैं, वहीं bpsc आयोग की तरफ से जानकारी दी गई है B.ed Pass अभ्यर्थियों के लिए। bihar लोक सेवा आयोग ने एक लाख सत्तर पदों पर चल रही शिक्षक बहाली का रिजल्ट जारी कर दिया। आयोग ने कुछ विषयों के परिणाम 17 अक्टूबर तो कुछ विषयों के परिणाम 18 अक्टूबर 2023 को जारी किया। इस बीच पशुपेश में बैठे B.ed Pass अभ्यर्थियों को लेकर भी अपनी स्थिति को स्पष्ट की है। आयोग ने 18 अक्टूबर 2023 की शाम को प्राथमिक शिक्षक भर्ती B.ed Pass अभ्यर्थियों को लेकर अहम नोटिस जारी किया। bpsc ने इस नोटिस में कहा है कि bihar राज्य विद्यालय अध्यापक नियुक्ति स्नातक अनुशासनिक और नियमावली 2023 के तहत प्राथमिक शिक्षक वर्ग 1 से 5 के पदों पर नियुक्ति नियमावली 2023 की कंडिका 5(2 में एनसीईआरटी द्वारा समय-समय पर निर्धारित शैक्षणिक और प्रशैक्षणिक योग्यता धारित करता हो अंकित है। ऐसे में शिक्षक प्रशिक्षण के किसी भी उपाधि के मान्यता के बिंदु पर अथवा किसी उपाधि विशेष की समूलता के बिंदु पर किसी प्रकार के विवाद की स्थिति में राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद यानी कि एनसीटीई के परामर्श में विभाग का निर्णय अंतिम होगा। आयोग ने कहा है कि इस संबंध में राज्य सरकार द्वारा 29 मई 2023 को निर्णय लिया गया था। एनसीटी द्वारा मान्यता प्राप्त संसाधन में शिक्षा स्नातक के उपाधि प्राप्त की हो उसे कक्षा 1 से 5 तक पढ़ाने के लिए विद्यालय अध्यापक के रूप में नियुक्ति किया जा सकेगा, स्पष्ट किया गया है। लेकिन हाल ही में सुप्रीम कोर्ट के दायर विभिन्न याचिकाओं पर आए फैसले में एनसीटीईटी के 2018 की अधिसूचना को रद्द कर दिया गया। साथ ही कहा गया कि bihar सरकार इसमें पार्ट नहीं है, इसलिए अदालत bihar में चल रही भर्ती को लेकर कोई कमेंट नहीं करेगी। लेकिन अदालत को उम्मीद है कि bihar सरकार भी इस फैसले को संज्ञान में रखेगी। bpsc ने अपने नोटिस के अंत में कहा है, फिर भी यदि इससे संबंधित किसी अन्य मामले में माननीय सुप्रीम कोर्ट और सक्षम न्यायालय अथवा आदेश पारित होता है तो इसके फलाफल में परीक्षा फल प्रभावित होंगे। आपको बताते चलें कि bpsc की शिक्षक भर्ती परीक्षा में प्राथमिक पदों के आवेदन करने वाले करीब तीन दशमलव पांच लाख बीएड अभ्यर्थी जो हैं वो शामिल हुए थे। जहां एक तरफ bpsc आयोग की तरफ से जो परीक्षा ली गई उस परीक्षा में B.ed Pass अभ्यर्थी तीन लाख से भी ज्यादा थे और ये अभ्यर्थी लगातार सरकार से मांगे कर रहे हैं कि उनके रिजल्ट भी जारी कर दिए जाएं और उन, उन्हें जो इंतजार था bihar में शिक्षक बनने का, उनका इंतजार खत्म किया जाए। वहीं bpsc के आयोग की तरफ से ये जानकारी दी गई है कि आने वाले दिनों में इन अभ्यर्थियों के लिए क्या कुछ फैसले निकलकर सामने आते हैं उस आधार पर इनका रिजल्ट जारी किया जाएगा। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे News4Nation.